देखे पूर्फ केंद्री मंतरी और अरदेडी के वरिश्ट नेता जेपी यादों हमारे साथ हैं। बिहार में सराबन्दी हैं लेकिन लगतार लोग जहरिली सराब से मर रहे हैं। सीवान में 20 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है। सारण में दो लोगों की मौत हो चुकिया अखीर सरकार कितनी मौतों को और इंतजार करें शराब बंदी और सराब बंदी के नाम पर मौत का जो तांडव और सिलिसला चल रहा है बिहार में या ओपरतासित है अभी अभी जो है मौते सिवान में हुई छफरा में भी हुई जहरीली सराब से और यह मौत का सिलसला जब से सराब बंदी हुई है सराब की बिक्री हो रही है सराब परोसे जा रहे हैं और गरीब पकड़के जेल में बंद किये जा रहे हैं तो सराब बंदी के नाम पर यह एक जो है यह जो है धंदा हो गया है और यह जो कमाओ एक जो है रूप से इसको सेंसन दे दिया गया है और यह मौट का एक घर हो गया है आपको लगता है पुलीस वालों की मिली भगत रथी है सराब माफियाओं से हम लोग कल जब गए सिवान में तो गाउवाले करें कि खुले हम सराब भीकता है हम लोग पुलीस से करते हैं पुलीस सुनती नहीं है हम तो अभी आप से चर्चा किया कि खुलम खुरा सराब कहां नहीं मिल रहा है और यह मिली भगत है और यह कमाई का जो है सबस्वला जरिया हो गया है सरकारी तंद्र का अजितर को इस सबस्वास्वास्वान भीचार करना चाहिए सराबंदी पर क्योंकि नितिश करते हैं अतिहासिक फैसला अपरा दूमा में कमी आई है लेकिन लोग तो मर रहे हैं वो क्या कहते हैं वो सबाल नहीं है इसलिए वो तो मौत बाट रहे हैं सराबंदी के नाम पर जो है मौत को बाटना या अन्या है कोई ऐसा आदमी नहीं है कि ये कहता कि सराब पीओ सराब पीना चाहिए राश्पिता महातमा गांधी ही कहे थे रन की जए तुम परवत सिकल से पाताल में कूद पढ़ना तब का साधन है तुम जो है सिंग के सामने जाते से में भाइबीत में होना वो प्राकरम का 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 परिक्षा है लेकिन सराब और सराबियों से भाइबीत रहना तो उसके लिए जो काईदा कानून नियम है वो तरीका है उसको छोड़ करके खुलनम जो है सराब की बिक्री हो रहा है सराब आ रहा है यह एक धंदा और जरिया कमाने का मांग करेंगे सरकार से की फैसले को वापस ले इस इस फैसले को सरकार जो है कैसे जो है कि हम सराबंदी के नाम पर गौरक धंदा हो रहा है और सरकारी तंद कर रहा है और तब तक सरकार की ने आज़ ने खुलती है तो क्या मोथ बात रही है। मोथ को ने बाट बातना है ये तो मुथ बात रही है। झाल झाल